हेलो नमस्कार, मैं डी के पटेल एक बार फिर से स्वागत करता हूं इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में जिसका नाम है hari COMPETITION ACADEMY। इसमें हम लोग कंप्यूटर का वीडियो लेकर के आते हैं जो कि आपके ऑब्जेक्टिव पैटर्न में रहता है और, और ये क्वेश्चन आपके विभिन्न एग्जाम में पूछे गए प्रश्न होते हैं जिनसे हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन के साथ साथ कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास करते हैं और आगे किस प्रकार के आगे किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आगामी एग्जाम में, इसके लिए भी यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो आपके होमवर्क क्वेश्चन था, ठीक है, उसको हम लोग यहाँ पे सबसे पहले डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोला गया है क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, इसको आप लोगों को बताना है। तो इसके लिए आपको जितने भी कथन दिए हुए हैं सबको बारी-बारी से अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो पहला कथन कहता है आपका, डिलीट फाइलें रिसाइकल बिन में रिस्टोर हो सकती हैं, तो बिल्कुल हो सकती हैं। ठीक है, तो ये कथन तो आपका सत्य है, लेकिन आपको क्या बताना है, जो कथन सही नहीं है उसको बताना है। फाइलों को रिसाइकल बिन में भेजने पर डिस्क में फ्री स्पेस रिस्टोर हो सकता है। तो फाइलों को क्या करना है, रिसाइकल में भेजने पर क्या हो जाएगा, डिस्क, डिस्क कहने का मतलब आपके हार्ड डिस्क जहां पे आपका फाइल सेव है वहां पे फ्री स्पेस रिस्टोर हो सकता है। तो ये कथन आपका असत्य है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। सी कथन को भी पढ़ लेते हैं, किसी टेक्स्ट से डिलीट हुआ एक पैसेज रिस्टोर हो सकता है यदि डिलीट करने के तुरंत बाद संयुक्त फाइल बंद न हो। ठीक है, तो ये भी आपका सत्य कथन है। तो यहां से आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। एक और क्वेश्चन था, क्वेश्चन 22। ठीक है, सीपीयू के द्वारा संशोधित प्रोसेस किए जा रहे प्रोग्राम एवं डेटा को संग्रहित करने के लिए कौन सी कंप्यूटर मेमोरी का उपयोग होता है। तो आप लोगों को पता है सीपीयू द्वारा जो प्रोसेस किया जाता है तो वह प्रोसेस किस पे खोजता है, मतलब किस मेमोरी की सहायता से करता है, इंटरनल मेमोरी, जिसको हम लोग किससे ना जानते हैं, आपके मुख्य मेमोरी, मेन मेमोरी या तो आपका प्राइमरी मेमोरी। ठीक है, इसमें कौन कौन शामिल है, तो इसमें आपका रैम शामिल है, रोम शामिल है, रजिस्टर और कैश मेमोरी शामिल है। जो प्रोसेस होता है वो को-, कौन सी मेमोरी पे होता है, तो होता है आपके रैम पे होता है। ठीक है, रैम को हम लोग क्या कहते हैं, सीपीयू का वर्किंग मेमोरी कहते हैं, यानी कि कार्यकारी मेमोरी कहते हैं। ठीक है, सीपीयू में कौन सा मेमोरी आपका लगा होता है, तो आपके सीपीयू में रजिस्टर लगा होता है। उसके बाद सीपीयू से संपर्क में कौन सा मेमोरी रहता है, तो सीपीयू के संपर्क में आपका कैश मेमोरी रहता है। ठीक है, इन सभी के बारे में हमने पीछे प्रीवियस वीडियो में क्या कर लिया है, डिस्कस कर लिया है। प्रीवियस वीडियो हम लोग का मुख्य मेमोरी या प्राइमरी मेमोरी या इंटरनल मेमोरी के ऊपर था। तो आज का जो यह वीडियो होगा यह आपके secondary memory के ऊपर होगा। जो प्राइमरी मेमोरी के आपके क्वेश्चन थे उसको हमने प्रीवियस वीडियो में देख लिया है।
और यहाँ पे आप कमेंट बॉक्स से आंसर आया है, ठीक है, अजय सिंह राजपूत जी का, इन्होंने दोनों क्वेश्चन का सही जवाब बताया है, ठीक है। तो इस टाइप के कमेंट आप लोग भी क्या कीजिए, आप लोग भी जो होमवर्क में क्वेश्चन मिलता है उसको सॉल्व करने का प्रयास कीजिए, भले ही आपका सही हो या गलत हो, ठीक है। इससे आप लोगों को सीखने को कम से कम मिलेगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि आप लोग मेरे साथ में जितने भी क्वेश्चन आप लोगों को मिलते हैं सबको बनाने का प्रयास कीजिए और जितना आप लोगों का सही हो रहा है उसको नीचे कमेंट्स बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हम लोग लेंगे, तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, एक छोटा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस जिस डाटा जिस पर डाटा जैसे गाना, टेक्स्ट या ग्राफिक्स इमेज को डिजिटली इनकोड किया जा सकता है। मतलब एक छोटा सा हमें ऑप्टिकल स्टोरेज के बारे में बताना है जिसमें हम लोग क्या स्टोर कर सकते हैं, गाना, टेक्स्ट या ग्राफिक्स इमेज को डिजिटल फॉर्म में क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं आपके compact disk, floppy disk, file server और इनमें से कोई नहीं। तो, तो इस जो क्वेश्चन है इसका आंसर क्या है आपका, कॉम्पैक्ट डिस्क। कॉम्पैक्ट डिस्क कहने का मतलब आपके सीडी से है, ठीक है। और सीडी में आप लोग क्या करते हो, गाना, टेक्स्ट या ग्राफिक्स को स्टोर करके रखते हो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सीपीयू एवं बाह्य मेमोरी के मध्य एकल आदान प्रदान को कहा जाता है। ऑप्शन है आपके input output cycle, data unit, bus cycle या बीट नोट, ठीक है। तो जो सीपीयू और बाह्य मेमोरी होता है, सीपीयू आपके कहाँ पे स्थित होता है, तो एक बोर्ड रहता है, ठीक है, एक प्रिंटेड सर्किट बोर्ड रहता है जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो मदर बोर्ड के नाम से जानते हैं। किस बोर्ड से जानते हैं, मदर बोर्ड के नाम से जानते हैं। इसमें क्या रहता है आपका, एक छोटा सा सीपीयू रहता है। क्या रहता है, छोटा सा सीपीयू, किसके अंदर, आपके मदर बोर्ड के अंदर। और यहीं पे आपका क्या रहता है, रैम रहता है, ठीक है, और क्या रहता है आपका, रोम रहता है, ठीक है। कहाँ पे, आपके मदरबोर्ड के अंदर। लेकिन जो secondary memory है ये मदरबोर्ड से, ये मदरबोर्ड के अंदर नहीं रहते, ये बाहर रूप में रहते हैं, मतलब बाहरी मेमोरी, इसलिए इसको कहा जाता है एक्सटर्नल मेमोरी कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका एक मेमोरी मिलेगा हार्ड डिस्क, जिसको हम लोग क्या करते हैं, बाहर से अटैच करते हैं। और जब इसको बाहर से हम लोग अटैच करेंगे तो इसको सीपीयू से जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो सीपीयू से हम लोग जिस माध्यम में जोड़ेंगे, मतलब सीपीयू से जोड़ने कहने का आशा है, ये सबसे पहले किस पे जुड़ेगा, आपके मदरबोर्ड से जुड़ेगा, ठीक है। तो इस जो आपके जोड़ने के लिए हम लोग जिस वायर का प्रयोग करते हैं उसे कंप्यूटर की भाषा में हम लोग क्या कहते हैं, बस कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, बस कहते हैं। तो ये आपके सीपीयू हो गया। सीपीयू मदरबोर्ड के अंदर में जिस डिवाइस से कनेक्टेड रहता है उसको हम लोग इंटरनल बस कहते हैं, ठीक है। मदरबोर्ड में यूज होने वाले बसों को हम लोग क्या कहते हैं, इंटरनल बस कहते हैं। और मदरबोर्ड से बाहर के जो बस यूज होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सटर्नल बस कहते हैं, ठीक है। तो बस दो प्रकार के होते हैं, एक इंटरनल बस होता है और एक आपका एक्सटर्नल बस होता है। इंटरनल बस आपके सीपीयू को मदरबोर्ड के अंदर से के डिवाइस से जोड़ता है, जैसे आपके रैम हो गया, रोम हो गया, इससे जोड़ के रखता है कौन, आपका इंटरनल बस, ठीक है। और हार्ड डिस्क आपके Pendrive जो जुड़े होते हैं वो किससे जुड़े होते हैं, तो आपके एक्सटर्नल बस से जुड़े होते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हम लोग देखेंगे, सीपीयू एवं बाह्य मेमोरी के मध्य एकल आदान प्रदान को कहते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, बस साइकिल कहेंगे। क्या कहेंगे, बस साइकिल कहेंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। प्रीवियस वीडियो में हम लोग क्या देखे थे, इंटरनल मेमोरी के बारे में बात किए थे, उसके टाइप के बारे में बात किए थे। इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, पूरे आपके मेमोरी को जो जितने भी टाइप से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं सभी को यहाँ पे हम लोग देखेंगे, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, जितने भी मेमोरी है आपके सबको यहाँ पे देखेंगे, कौन कौन सा मेमोरी है उसको एक बार हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को एक चार्ट दिख रहा होगा, इस चार्ट के माध्यम से हम लोग क्या समझेंगे, जो मेमोरी के प्रकार हैं उसको समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। मेमोरी को हमने क्या किया था, दो भागों में वर्गीकृत किया था। कितने भागों में, दो भागों में। एक आपका प्राइमरी मेमोरी, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, मुख्य मेमोरी, या तो आपका आंतरिक मेमोरी के नाम से जानते हैं, ठीक है। एक और प्रकार था द्वितीयक मेमोरी या secondary memory के रूप में इसे हम लोग जानते हैं। तो इस वाले भाग को हम लोग देख चुके हैं, ये दो प्रकार का होता है, स्थायी और अस्थायी, ठीक है, नॉन वोलाटाइल और वोलाटाइल। जिसमें आपका नॉन वोलाटाइल में क्या आता है, रोम आता है, ठीक है, क्या आता है, रीड ओनली मेमोरी आता है। रीड ओनली मेमोरी को हम लोग दो तीन टाइप से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं, एक आपका पी रोम, एक आपका ईपी रोम और एक आपका क्या हो जाएगा, ई ई पी रोम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो U B E P ROM है, ये आपके ई पी रोम का ही क्या है, एक प्रकार है, ठीक है। तो इसको आप लोग बेसिक तीन भागों में डिवाइड कर सकते हो। कौन कौन सा, रोम, सॉरी, ये रोम को आप लोग तीन भागों में डिवाइड कर सकते हो। कौन कौन सा, ये पहला हो जाएगा पी रोम, ये दूसरा हो जाएगा ई पी रोम और तीसरा क्या हो जाएगा, ई ई पी रोम हो जाएगा, ठीक है। वहीं पे अगर अस्थायी मेमोरी की बात करें तो इसमें आपका रजिस्टर, कैश मेमोरी और रैम रहता है, ठीक है। रैम को हमने फिर से दो भागों में डिवाइड किया था, एक आपका डायनेमिक रैम और एक आपका स्टैटिक रैम। ये था आपका जो मुख्य मेमोरी या प्राइमरी मेमोरी। लेकिन अब हम लोग बात करेंगे द्वितीयक मेमोरी की, तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे, दो भागों में डिवाइड करेंगे। कितने भागों में, दो भागों में डिवाइड करेंगे। कौन कौन से भागों में, तो इसके जो डेटा को पढ़ने का क्रम है उसके अनुसार इसको हम लोग दो भागों में डिवाइड करेंगे। किसको, आपके द्वितीयक मेमोरी को। कौन कौन सा, तो एक होगा क्रमानुसार मेमोरी, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, सीक्वेंशियल मेमोरी, ठीक है। और एक होगा आपका डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी, ठीक है। मतलब इसमें क्या किया जाता है, सीक्वेंशियल मेमोरी में आपका क्या किया जाएगा, जो डेटा रहेगा, ठीक है, उसको एक के बाद एक सीक्वेंस में हम लोग पढ़ते जाएँगे। डेटा पढ़ने का तरीका क्या होगा, सीक्वेंस में होगा, ठीक है। जैसे ये पहला आपने पढ़ा, उसके बाद दूसरा, उसके बाद तीसरा, उसके बाद चौथा, उसके बाद पांचवा, ये एक सीक्वेंस में पढ़ने का जो क्रम है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, sequential memory, sequential access memory कहते हैं, ठीक है। मतलब डेटा पढ़ने के आधार पे हम लोग द्वितीयक मेमोरी को दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, एक आपका सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी और एक आपका direct access memory. Direct access memory कहने का आशय है कि डेटा को आप लोग अपने वांछित मतलब अपने अनुसार कहीं भी किसी भी डेटा को पढ़ सकते हो, ठीक है। जैसे मुझे मान लीजिए चौथे नंबर का डेटा पढ़ना है तो मैं डायरेक्ट चौथे नंबर का पढ़ सकता हूँ, ठीक है। कौन सी मेमोरी में, आपके डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी में। अगर मान लीजिए मुझे चौथे से फिर से दूसरे में जाना है तो मैं दूसरा को पढ़ सकता हूँ, दूसरे से पांचवें में आना है तो मैं पांचवा को पढ़ सकता हूँ, किसमें, आपके डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी में, ठीक है। समझ आया कि नहीं आया? लेकिन हम लोग जो सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है इसमें ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। अगर हमें पांचवा नंबर का डेटा पढ़ना है तो उसके लिए हमें सीक्वेंस का फॉलो करना पड़ेगा, एक, फिर उसके बाद दो, फिर उसके बाद तीन, फिर उसके बाद चार, फिर उसके बाद पांच, ठीक है। इसी सीक्वेंस में हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, किसमें, आपके सीक्वेंस, सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी में, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? उसके बाद इसको हम लोग डिवाइड करते हैं किसको, आपके जो सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है, तो इसमें एक नाम आप लोग पकड़ लेना, मैग्नेटिक टेप। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कौन सा आपका क्रमानुसार मेमोरी है, कौन सा आपका सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है, तो यहाँ पे आप लोग एक ही नाम पकड़ लेना, मैग्नेटिक टेप, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी की बात करें तो इसको हम लोग फिर से तीन भागों में डिवाइड करेंगे। किसको, आपके डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी को, कौन कौन सा, तो पहला टाइप क्या हो जाएगा आपका, चुंबकीय डिस्क, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, मैग्नेटिक डिस्क से, ठीक है। उसके बाद आपका ऑप्टिकल डिस्क, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका ऑप्टिकल डिस्क। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज डिवाइस। तो सबसे पहले हम लोग चुंबकीय डिस्क की बात करें, मैग्नेटिक डिस्क की बात करें, तो इसमें आपका क्या आता है, फ्लॉपी डिस्क आता है और हार्ड डिस्क आता है, ठीक है। ये दो आपके मेन मेमोरी है। उसके बाद आपका जिप डिस्क भी आता है और विनचेस्टर डिस्क भी इसमें शामिल है। वहीं पे अगर बात करें ऑप्टिकल डिस्क की, तो इसमें आपका सी डी रोम, मतलब आपके जो कॉम्पैक्ट डिस्क है उसके जितने भी टाइप हैं इसमें आ जाते हैं, ठीक है। जैसे आपका C D ROM, C D R, C D R W, C D R W, उसके बाद DVD, उसके बाद बी आर डी मतलब ब्लू रे डिस्क, उसके बाद एच वी डी, ठीक है। ये सभी किस में आ जाएँगे, आपके ऑप्टिकल मेमोरी डिवाइस में आ जाएँगे, ठीक है। मतलब ऑप्टिकल डिवाइस कहने का मतलब क्या हो जाएगा, जिसमें डेटा को रीड एंड राइट करने का तरीका किसके थ्रू किया जाए, आपके तरंगों मतलब लेजर बीम के थ्रू किया जाए, किसमें, आपके ऑप्टिकल डिस्क में। और मैग्नेटिक में आपके चुंबकीय विधि का प्रयोग किया जाए, ठीक है। और इलेक्ट्रॉनिक विधि से डेटा को स्टोर करने वाले डिवाइस को हम लोग इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज डिवाइस पे जानेंगे। जैसे आपका क्या जाएगा, फ्लैश मेमोरी, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आपका Pendrive कहते हैं, ठीक है। उसके बाद मेमोरी कार्ड, ठीक है, ये भी किस में आएगा आपका इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज डिवाइस में। उसके बाद सॉलिड स्टेट ड्राइव, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, SSD के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे एक बार फिर से हम लोग देखेंगे जो secondary memory है इसको डेटा को पढ़ने के क्रम के अनुसार दो भागों में हम लोग डिवाइड करेंगे। एक आपका सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी, इसमें आपको एक नाम याद रखना है सिर्फ मैग्नेटिक टेप। मैग्नेटिक टेप ही क्या है आपका सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है। जो पहले के आपके कैसेट आते थे वो क्या है आपका सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी होता था। इसमें डेटा को पढ़ने का क्रम कैसा होता था, बाई सीक्वेंस होता था, ठीक है। अब के जो मेमोरी आ रहे हैं वो क्या है, डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी है। अब डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी को हम लोग फिर से तीन भागों में डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, चुंबकीय डिस्क मिलेगा, ऑप्टिकल डिस्क मिलेगा और इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज डिवाइस मिलेगा। अगर चुंबकीय डिस्क को हम लोग डिवाइड करें तो इसमें कौन कौन से शामिल होंगे, तो फ्लॉपी डिस्क, हार्ड डिस्क जैसे आपके स्टोरेज डिवाइस शामिल होंगे। ऑप्टिकल डिस्क में क्या आ जाएगा, तो ऑप्टिकल डिस्क में आपका आ जाएगा CD, DVD और क्या आ जाएगा आपका ब्लू रे डिस्क आ जाएगा, ठीक है, जिसको हम लोग किस नाम से जानेंगे, बीआरडी। अगर इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज डिवाइस की बात करें तो इसमें आप लोग फ्लैश मेमोरी यानी कि Pendrive, मेमोरी कार्ड और SSD को देख सकते हो। अब यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो यहाँ से क्वेश्चन इसके टाइप से ही बन जाएंगे, ठीक है, और एक बन जाएगा इसके स्टोरेज कैपेसिटी से, ठीक है, किससे बन जाएंगे, आपके स्टोरेज कैपेसिटी से। तो स्टोरेज कैपेसिटी में अगर सीडी की बात करें तो इसका स्टोरेज कितना होता है, 700 एमबी होता है, ठीक है, कितना होता है आपका, 700 एमबी होता है, ठीक है। तो जितने भी सीडी के प्रकार हैं, चाहे सीडी रोम हो, चाहे सीडीआर हो, चाहे आपका सीडीडब्ल्यू हो, इसका स्टोरेज कैपेसिटी कितना होता है, सात सौ सात सौ से लेकर के 750 तक होता है। किसमें होता है, एमबी में होता है, तो ये याद रखना है। अगर DVD की बात करें तो ये चार दशमलव सात जीबी तक का होता है। कौन आपका, DVD. उसके बाद ब्लू रे डिस्क की बात करें तो इसमें दो लेयर होते हैं। किसमें आपके ब्लू रे डिस्क में एक लेयर में आपके 25 जीबी डेटा को स्टोर करके रखता है। अगर दोनों लेयर की बात करें तो टोटल कितना हो जाएगा आपका, 50 जीबी डेटा हो जाएगा। किसमें आपके बीआरडी में। फ्लैश मेमोरी ये आपके चार जीबी, चार जीबी, आठ जीबी, सोलह जीबी, बत्तीस जीबी, चौंसठ जीबी तक के आते हैं। वहीं पे अगर हार्ड डिस्क की बात करें तो ये भी टीबी में आते हैं, ठीक है, ये आपके अस्सी जीबी, आपके पाँच सौ जीबी, एक टीबी तक के हार्ड डिस्क हो सकते हैं। और जो आपका मुख्य स्टोरेज डिवाइस है द्वितीयक मेमोरी में वो कौन सा है आपका, हार्ड डिस्क या तो आपका SSD है, ठीक है। उसके बाद जिप डिस्क जो होता है ये ढाई सौ एम बी का होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बन सकता है, तो क्वेश्चन एक तो इसके प्रकार से बन सकता है, कौन सा प्रकार है, secondary memory है या प्राथमिक मेमोरी है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका बन सकता है कौन सा सीक्वेंशियल मेमोरी है, कौन सा डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी है, ठीक है। और क्वेश्चन क्या बन सकता है कि किसकी भंडारण क्षमता अधिक है, किसकी कम है, ठीक है। भंडारण क्षमता के आधार पे इसके क्रम को जमाइए। अब क्वेश्चन को हम लोग बारी-बारी से सॉल्व करने का प्रयास करेंगे और यहाँ पे हम लोग देखेंगे अपना अगला क्वेश्चन, ठीक है। तो निम्न में से कौन सा अलग है यहाँ पे बताना है। यहाँ पे दिया है CD DVD, यहाँ पे दिया है फ्लॉपी डिस्क, यहाँ पे दिया है एचडी डिस्क और यहाँ पे दिया है बायोस। तो बायोस जो है ये क्या है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम है, ठीक है, जो कि एक प्रोग्राम है जो किसमें फिट रहता है, आपके रोम में फिट रहता है, ठीक है। किसमें फिट रहता है, आपके रोम में फिट रहता है। कौन, आपका बायोस। मतलब कंप्यूटर को ऑन करने की प्रक्रिया बूटिंग कहलाती है और जैसे ही कंप्यूटर को हम लोग ऑन करते हैं तो जो सबसे पहला प्रोग्राम रन होता है उसे किस नाम से जाना जाता है, बायोस के नाम से जाना जाता है, जो कि किसमें आएगी, आपके इंटरनल मेमोरी में आएगी, ठीक है। किसमें आएगी, इंटरनल मेमोरी में आएगी। लेकिन ये तीनों किसमें आएंगे, आपके secondary memory में आएंगे, ठीक है। किसमें आएंगे, आपके secondary memory में आएंगे। तो सबसे अलग कौन सा हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, बायोस हो जाएगा। अगले क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग का सीडी रोम है। तो यहाँ पे बताना है सीडी रोम कैसा मेमोरी है, उसको आप लोगों को बताना है। तो सीडी रोम क्या सेमीकंडक्टर मेमोरी है, क्या आपका मेमोरी रजिस्टर है, क्या आपका मैग्नेटिक मेमोरी है, या इनमें से कोई नहीं है। तो देखिए जितने भी यहाँ पे टाइप दिए हुए हैं, जो सीडी है या सीडी रोम है, ये इनमें से किसी भी टाइप में नहीं आता है, क्योंकि ये कौन सा प्रकार है, तो यह है ऑप्टिकल डिस्क है। क्या है, ऑप्टिकल डिस्क है। कौन सा आपका, सीडी रोम, ठीक है। तो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर सीडी रोम का आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अब यहाँ पे पूछा गया है फ्लॉपी डिस्क में होता है। फ्लॉपी डिस्क में देखिए, फ्लॉपी डिस्क का पहले यूज किया जाता था तो इसमें आपके सर्कुलर ट्रैक्स भी रहते थे और सेक्टर भी रहते थे, ठीक है। तो इस हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए था, ए और बी दोनों होना चाहिए था, ठीक है। लेकिन यह आपके 2018 का cgvyapam का क्वेश्चन है, इसमें आंसर क्या लिया है, उपयुक्त सभी को लिया है। क्यों लिया है, क्योंकि एक वर्ड है जो आपका क्या है, सिर्फ, ठीक है। इसमें क्या बोला गया है, सिर्फ सर्कुलर ट्रैक्स होते हैं, या तो बोला है कि सिर्फ सेक्टर होते हैं, ठीक है। अगर ये वर्ड नहीं होता तो इसका आंसर क्या होता, ए और बी दोनों होते हैं, क्योंकि इसमें आपका सर्कुलर ट्रैक्स भी होता है और ट्रैक्स किसमें आपके कन्वर्ट होते हैं, तो सेक्टर में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। कौन सी मेमोरी में, फ्लॉपी डिस्क में। तो यहाँ पे सिर्फ शब्द का यूज हुआ है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन, तो इस हिसाब से ये क्वेश्चन क्या हो जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अगली बार आपको ये वर्ड देखने को न मिले और ये दोनों ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है हम लोग का, एक हार्ड डिस्क ट्रैक में विभाजित होता है जो पुनः उपविभाजित होता है। जो हार्ड डिस्क होता है वो कौन सा डिवाइस है आपका? मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है। इसमें क्या होता है? एक गोल डिस्क होता है। क्या होता है? गोल डिस्क होता है, ठीक है। और ये डिस्क किसमें आपके डिवाइड होते हैं? तो आपके ट्रैक में डिवाइड होते हैं। किसमें आपके डिवाइड रहते हैं? ट्रैक में डिवाइड रहते हैं, ठीक है। और इन ट्रैक को फिर से हम लोग किसमें डिवाइड करते हैं? तो आपके सेक्टर में डिवाइड करते हैं। किसमें डिवाइड करते हैं? सेक्टर में डिवाइड करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, वीडियो और मूवी जैसे बड़ी फाइलों को सुरक्षित रखने के लिए ज़्यादातर क्या इस्तेमाल होता है? तो वीडियो और आपके बड़ी फाइलों को, बड़ी फाइल कहा गया है, ठीक है, तो इन दोनों का उपयोग हो सकता है किसमें आपके मूवी या बड़ी फाइलों को उपयोग करने में, लेकिन सीडी रोम की जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो DVD से क्या है? कम है। किससे कम है आपके? DVD से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? DVD का, क्योंकि इसमें किसका उपयोग हुआ है आपके बड़ी फाइलों को सुरक्षित रखने के लिए। तो यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा आपका? DVD हो जाएगा, ठीक है। फ्लॉपी डिस्क की स्टोरेज क्षमता इन दोनों से कम होती है, तो यहाँ पे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? DVD हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आगे हम लोग बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्टोरेज मीडिया सीक्वेंशियल एक्सेस प्रदान करता है? ठीक है, मतलब सूचना को अनुक्रमित पढ़ने का अनुमति प्रदान करता है कौन सा, इसमें आप लोगों को बताना है। सीक्वेंशियल कहने का मतलब एक के बाद एक क्रमानुसार, ठीक है, एक दो तीन, इस क्रम में क्या करना पड़ेगा, डेटा को हम लोग को पढ़ना पड़ेगा। तो एक ही मेमोरी है जिसमें क्या होता है, सीक्वेंशियल डेटा एक्सेस होता है, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, आपके मैग्नेटिक टेप के नाम से जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैग्नेटिक डिस्क अलग है और मैग्नेटिक टेप अलग है। मैग्नेटिक टेप आपका क्या है, तो सीक्वेंशियल एक्सेस आपका मेमोरी है, ठीक है। तो आपको याद रखना है मैग्नेटिक टेप क्या है आपका, सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है। कई बार इसको एग्जाम में पूछा गया है, किसको, आपके इस क्वेश्चन को, ठीक है। मैग्नेटिक टेप क्या है, सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है कि डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी है, ठीक है। इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हम लोग का क्वेश्चन नंबर नाइन, एक कॉम्पैक्ट डिस्क की प्रकार एक्सेस प्रदान करती है। कॉम्पैक्ट डिस्क कहने का आशय क्या है, सीडी से है। तो सीडी में हम लोग डेटा को किस रूप में पढ़ सकते हैं, अनुक्रमिक कहने का आशय सीक्वेंशियल हो जाएगा, प्रत्यक्ष कहने का आशय क्या हो जाएगा, डायरेक्ट हो जाएगा। तो सीडी में जो आप डेटा को पढ़ोगे वो आप चाहो तो सीक्वेंशियल भी पढ़ सकते हो, ठीक है, वन टू थ्री कर सकते हो, या तो आप लोग सीधा सीधा डायरेक्ट थ्री में पहुंच जाओगे, फिर उसके बाद टू, मतलब डायरेक्ट जहां से आप लोगों को पढ़ने का मन करेगा उस हिसाब से आप लोग पढ़ सकते हो कि इसमें आपके सीडी में। तो यहाँ पे आप लोग अनुक्रमिक भी पढ़ सकते हो और प्रत्यक्ष भी पढ़ सकते हो, ठीक है। देखिए जो आपका डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी है उसमें आप लोग सीक्वेंशियल डेटा को भी पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों हो जाएंगे, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों हो जाएंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, नीचे दिए गए विकल्पों में से उनके डेटा एक्सेस उनके डेटा एक्सेसिंग क्रियाविधि के संबंध में असंगत विकल्प की पहचान कीजिए। जो डेटा को एक्सेस करने के तरीके हैं उनमें हमें क्या करना है, जो असंगत है उसको हमें पहचान करना है। तो यहाँ पे क्या दिया है, रैम दिया है, फिर हार्ड डिस्क दिया है, फिर रोम दिया है। रैम का आशय क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, मतलब रैंडम कहने का मतलब आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो, डेटा को रीड कर सकते हो, ठीक है। तो रोम भी आपका क्या करता है, डायरेक्ट डेटा रीड करता है। हार्ड डिस्क में भी आप लोग क्या करते हो, डायरेक्ट डेटा को रीड करते हो। लेकिन जो मैग्नेटिक टेप है इसमें सिर्फ आप लोग क्या कर सकते हो, तो सीक्वेंशियल डेटा एक्सेस कर सकते हो। किसमें, आपके मैग्नेटिक टेप में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे और क्वेश्चन आपसे बन रहे होंगे, ठीक है, यही आशा कर रहा हूं। उसके साथ आपका उसके बाद हम लोग देखेंगे ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन, निम्न ऑप्टिकल मीडिया ग्रुप में से किसकी मेमोरी स्टोरिंग कैपेसिटी अधिकतम होती है। अब यहाँ पे आप लोगों को बताना है किसमें आपका क्या होगा, जो मेमोरी की कैपेसिटी है वो अधिक होगा। तो यहाँ पे क्या दिया है, DVD। DVD का पूरा नाम क्या है आपका, डिजिटल वर्साटाइल डिस्क का, ठीक है। क्या है इसका, digital versatile disc. DVD R W दिया है, ठीक है, DVD आर डब्ल्यू। उसके बाद क्या दिया है, DVD आर ओ एम दिया है। उसके बाद ब्लू रे दिया है, ठीक है। उसके बाद DVD R A M S दिया है, ठीक है। DVD के कई प्रकार होते हैं, DVD आर होता है, DVD आर डब्ल्यू होता है, DVD रोम होते हैं, DVD रैम होते हैं, और यहाँ पे क्या दिया है, ब्लू रे दिया है। तो इसमें इन चारों में से आपको क्या बताना है, किसकी स्टोरेज कैपेसिटी अधिक होती है। तो जो DVD की कैपेसिटी है वो कितनी रहती है, चार दशमलव सात जी बी रहती है, ठीक है। लेकिन जो ब्लू रे रहता है इसके एक लेयर की कैपेसिटी कितनी रहती है, पच्चीस जी बी रहती है, ठीक है। अगर दोनों लेयर की हम लोग बात करें तो कुल कितना हो जाएगा, पचास जी बी हो जाएगा। किसमें आपके ब्लू रे में, तो किसका अधिक होगा, ब्लू रे का अधिक होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ब्लू रे हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। यहाँ पे आप लोगों को कथन को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद सत्य कथन को बताना है। तो सीडी की मेमोरी DVD से अधिक होती है। सीडी की मेमोरी DVD से अधिक होती है। सीडी की मेमोरी कितनी होती है भाई, सात सौ होती है, ठीक है। किसमें होती है, एमबी में होती है। DVD की कितनी होती है, सात दशमलव चार जीबी होती है। तो आप बताइए एमबी बड़ा है कि जीबी बड़ा है, तो आप बोलेंगे जीबी बड़ा है। तो ये कथन सही है क्या, तो नहीं है, ठीक है। लेकिन हमें क्या बताना है, सत्य कथन बताना है। DVD मेमोरी की सीडी से अधिक होती है, तो यहाँ पे जस्ट उल्टा बोला गया है, मतलब ये कथन क्या हो जाएगा आपका, सत्य हो जाएगा। लेकिन आपको सी कथन भी पढ़ लेना है, सीडी तथा DVD की समान मेमोरी होती है, तो ये तो बिल्कुल गलत है, ठीक है। सीडी का 700 एमबी होता है और DVD का कितना होता है, चार दशमलव सात जीबी होता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि ये क्या है आपका सत्य कथन है। आपको क्या बताना है, सत्य कथन बताना है। तो DVD की मेमोरी सीडी से अधिक होती है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑप्टिकल ड्राइव है? ऑप्टिकल ड्राइव को आप लोगों को बताना है। हार्ड डिस्क है क्या? तो नहीं, ये मैग्नेटिक ड्राइव है, ठीक है। सीडी ड्राइव है क्या? ये बिल्कुल ऑप्टिकल ड्राइव है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाना चाहिए, आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी हो जाना चाहिए। लेकिन हम लोग को ऑप्शन सी को भी पढ़ना है, DVD भी क्या है आपका ऑप्टिकल ड्राइव है। तो इस हिसाब से क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बी और सी दोनों, ठीक है। सीडी भी आपका ऑप्टिकल डिस्क का है और DVD भी आपका क्या है, ऑप्टिकल डिस्क का है, ठीक है। इन दोनों में आपका जो डेटा पढ़ने का तरीका है वो ऑप्टिकल रूप से होता है, ठीक है। उसके बाद मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण है, तो जो मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस है वो किसका, कौन सा है इसका आंसर, तो आपका हार्ड डिस्क का हो जाएगा, ठीक है। जो सीडी और ऑप्टिकल ड्राइव है एक ही टाइप के हैं, और फ्लैश मेमोरी आपका किस में आएगा, इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज डिवाइस में आएगा। तो यहाँ पे मैग्नेटिक डिस्क किसमें आएगा, तो आपके हार्ड डिस्क में आएँगे, ठीक है। हार्ड डिस्क हो गए चाहे फ्लॉपी डिस्क हो गए, किसमें आते हैं आपके मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस में आते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से डिवाइस में डेटा एक से अधिक बार नहीं लिखा जा सकता, ठीक है। यहाँ पे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन से डिवाइस में डेटा एक से अधिक बार नहीं लिखा जा सकता। तो जो सी डी आर है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वॉर्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वॉर्म बोलते हैं। किसको, आपके सी डी आर को। वॉर्म कहने का आशय क्या है, राइट वंस रीड मोर, ठीक है। मतलब एक बार लिखिए कई बार पढ़िए। कौन सा मेमोरी है आपका, सी डी आर है, ठीक है। और सी डी आपका आर डब्ल्यू क्या है कि इसको रीराइट किया जा सकता है, किसको, आपके सी डी आर डब्ल्यू को, ठीक है। सी डी आर डब्ल्यू को हम लोग क्या कर सकते हैं, रीराइट कर सकते हैं। किसको, आपके सी डी आर को, लेकिन सी डी सॉरी किसको, आपके सी डी आर डब्ल्यू को, लेकिन जो सी डी आर है इसको हम लोग केवल एक ही बार क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, एक से अधिक बार इसको नहीं लिख सकते। किसको, आपके सी डी आर को। तो यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी डी आर हो जाएगा, ठीक है। आपका DVD R W भी इसमें हम लोग डेटा को रीराइट कर सकते हैं, और लेकिन फ्लैश ड्राइव में भी हम लोग क्या कर सकते हैं, डेटा को रीराइट कर सकते हैं, लेकिन जो सी डी आर है इसमें डेटा को केवल एक ही बार आपका राइट किया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सी डी रोम में कौन सी तकनीक का उपयोग होता है। तो सी डी रोम में ऑप्टिकल मेमोरी डिवाइस है, तो इसमें कौन सा वो तकनीक होगा, लेजर बीम के थ्रू क्या किया जाता है, डेटा को रीड किया जाता है और राइट किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रकार की सीडी में इंफॉर्मेशन को मिटाया जा सकता है तथा दोबारा लिखा जा सकता है, ठीक है। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी डी आर डब्ल्यू, ठीक है। सी डी आर डब्ल्यू में हम लोग क्या कर सकते हैं, री राइट कर सकते हैं, ठीक है। री राइट कर सकते हैं किसमें, आपके सी डी आर डब्ल्यू में। इसमें केवल एक ही बार लिखा जा सकता है और इसमें भी केवल एक ही बार लिखा जा सकता है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है? अब यहाँ पे बताना है कौन सा सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है। सेकेंडरी नहीं होगा तो प्राइमरी होगा, ठीक है। प्राइमरी कौन सा है आपका? रैम है। रैम क्या है आपका? प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है। बाकी ये तीनों क्या है आपके? सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। स्टोरेज डिवाइस में जो डेटा को हम लोग डालते हैं, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? राइटिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? राइटिंग कहते हैं। किसको? आपके डेटा को डालने का। और डेटा को पढ़ने की क्रिया क्या कहलाती है आपकी? रीडिंग कहलाती है। वही अगर बात करें आपके ऑप्टिकल डिस्क की, तो ऑप्टिकल डिस्क में किसके थ्रू आपका क्या किया जाता है? डेटा को राइटिंग किया जाता है या रीड किया जाता है, तो लेजर के थ्रू किया जाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? बर्निंग कहते हैं। क्या कहते हैं? बर्निंग कहते हैं। तो ये आप लोग याद रखोगे, ऑप्टिकल जितने भी ऑप्टिकल डिवाइस हैं, ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस में जितने भी ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है उसमें जो डेटा डालने की क्रिया क्या कहलाती है? बर्निंग कहलाती है, ठीक है। और बाकी में क्या कहलाता है आपका? राइटिंग कहलाता है। तो इसको आप लोग याद रखोगे। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? राइटिंग हो जाएगा। अगर यहीं पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाता कि सीडी में डेटा डालने की प्रक्रिया क्या कहलाता है, तो आंसर क्या हो जाता आपका? बर्निंग हो जाता, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखोगे। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं, तो हम लोगों का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा नॉन वोलाटाइल मेमोरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। कौन सा इसमें से नॉन वोलाटाइल मेमोरी है? नॉन वोलाटाइल कहने का आशय क्या हो जाएगा? स्थायी मेमोरी। क्या हो जाएगा? स्थायी मेमोरी हो जाएगा, ठीक है, जिसमें हम लोग डेटा को परमानेंट स्टोर करके रख सकते हैं। तो आपका सीडी रोम क्या है? आपका स्थायी मेमोरी है। DVD रोम भी आपका क्या है? स्थायी मेमोरी है। और हार्ड डिस्क भी क्या है आपका? स्थायी मेमोरी है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग इस ऑप्शन को क्या कर लोगे? सुधार लोगे कि कौन से वाले ऑप्शन को, ऑप्शन नंबर डी को, इसको क्या कर लोगे? उपरोक्त सभी कर लोगे। क्या कर लोगे? उपरोक्त सभी, ठीक है। या तो क्वेश्चन को आप लोगों को बदलना पड़ेगा, इसको क्या करना पड़ेगा आपको? वोलाटाइल करना पड़ेगा, ठीक है। या तो आप क्वेश्चन को नहीं बदलोगे तो आपको ऑप्शन को बदलना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर क्या डी क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है? नॉन वोलाटाइल। नॉन वोलाटाइल कहने का मतलब स्थायी मेमोरी, और स्थायी हम लोग किसमें आपके स्थायी किसमें हम लोग स्टोर कर सकते हैं? तो तीनों में स्टोर कर सकते हैं, आपके सीडी रोम में भी, DVD रोम में भी और हार्ड डिस्क में भी कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा। उसके बाद आप लोगों के लिए होमवर्क वाला क्वेश्चन है, ठीक है। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट्स में छापना है। क्वेश्चन क्या है पढ़ लीजिए। क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में अधिक डेटा एक्सेस करने की गति है।
यहाँ पे आप लोगों को बताना है, पहला है सी डी रोम, दूसरा है आपका सी डी आर डब्ल्यू, उसके बाद तीसरा है आपका DVD, उसके बाद चौथा ऑप्शन है आपका उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में छाप देना है, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो और इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। यहाँ से आपके मेमोरी में आपका तीन वीडियो अपलोड किया जा चुका है। सबसे पहले हम लोग मेमोरी की जो इकाइयाँ थी, माप थी, उनसे संबंधित क्वेश्चन को सॉल्व किए। उसके बाद आपके प्राइमरी मेमोरी और फिर ये आज का वीडियो किस पे है तो secondary memory के ऊपर है, ठीक है। तो यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।